नमस्कार दोस्तों, मैं PIYUSH SAXENA EspireForLearning YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। तो बताइए कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे होंगे और आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें, जिससे जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको डे बाय डे मिलता रहेगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन। आज का जो टॉपिक है CurrentAffairs का टॉपिक है। WeeklyCurrentAffairs जितनी भी रही है सारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। 18 अप्रैल से 24 अप्रैल 2021 तक जितनी भी इम्पोर्टेंट CurrentAffairs रही है पूरे हफ्ते में सारी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। 80 प्लस MCQ मैं इसमें लेके आया हूँ। 18 से 24 अप्रैल की WeeklyCurrentAffairs मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। पूरे सेशन की पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी और चैनल का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और साथ ही कमेंट बॉक्स में आपको वो लिंक मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करें, ग्रुप ज्वाइन करें और साथ ही वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं और उसके लिंक आपको ये पीडीएफ में मिल जाएंगे। चलिए अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, Who has been chosen the ODI player of the decade for 2010 in Wisden Almanack 2021? तो विजडन अल्मानेक 2021 में 2010 के दशक के लिए एक दिवसीय खिलाड़ी किसे चुना गया है? तो वो है विराट कोहली। विराट कोहली को अभी अल्मानेक विजडन की 2021 ये लिस्ट जारी करी गई है, उसमें 2010 के दशक के लिए एक दिवसीय खिलाड़ी के रूप में जो चुने गए हैं वो हैं विराट कोहली। विराट कोहली को विजडन अल्मानेक 2010 के लिए पूरे डिकेड के लिए इनको प्लेयर ऑफ द ओडीआई चुना गया है विराट कोहली को। पूरी लिस्ट मैं आपको अब इसमें आगे बताने जा रहा हूँ। जो ये लिस्ट है इसमें Indian captain Virat Kohli Wisden Almanack ODI player of the decade 2010 चुने गए हैं। अब इससे पहले जो इंडियन थे वो दो थे, एक सचिन तेंदुलकर थे जिन्हें ओडीआई क्रिकेटर ऑफ 2019, 2000 नहीं, 1990 के लिए इन्हें चुना गया था अल्मानेक के द्वारा। और साथ ही कपिल देव को ODI cricketer for two for the 1980, तो 1980 के दशक के लिए कपिल देव को चुना गया था और 1990 के दशक में सचिन तेंदुलकर को और 2010 के लिए विराट कोहली को अब चुना गया है।
England allrounder Ben Stokes is leading cricketer of the year. तो जो बेन स्टोक हैं वो इस बार के leading cricketer of the year चुने गए हैं और ये मेंस के लिए चुने गए हैं बेन स्टोक। और जो वुमेन्स के वुमेन्स में चुनी गई हैं बेथ मूनी, ऑस्ट्रेलिया की leading women's cricketer in the world. तो ये दोनों आपको याद रखने हैं, बेन स्टोक और Beth Mooney. West Indies allrounder Kieron Pollard was adjudged the leading T twenty cricketer in the world. तो कायरन पोलार्ड को T twenty cricketer in the world के लिए विजडन अल्मानेक के द्वारा इन्हें चुना गया है इस साल के लिए। अब ये कुछ नेम हैं, जैसन होल्डन है, महमूद मोहम्मद रिजवान हैं, डॉम सिबले हैं, जैक क्रॉले हैं और Darren Steven. It has been awarded the Wisden cricketer of the year 2021। तो इनके नेम आपको याद रखने हैं और साथ ही विराट कोहली का नेम याद रखना है। Wisden Almanack ODI player of the decade ये 2010 के लिए चुने गए हैं। और क्रिकेटर जो चुने गए हैं leading cricketer of the year Ben Stokes और leading women's cricketer of the year Beth Mooney. Kieron Pollard जो चुने गए हैं leading T twenty cricketer in the world, तो इनका नेम भी आपको याद रखना है। सेकंड क्वेश्चन है, believe what life and cricketer cricket taught me is the memorial book of which of the following cricketer. तो believe what life and cricket taught me निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर की संस्मरण पुस्तक है? तो उसका नेम आपको बताना है, किस क्रिकेटर की ये बुक है believe what life and cricket taught me, तो वो है सुरेश रैना। सुरेश रैना की ये ऑटोबायोग्राफी है। नेक्स्ट बुक है which of the following book related to Baba Saheb Ambedkar was released by PM Modi at 95th annual meet and national seminar of vice chancellor and of the association of Indian university. Baba Saheb Ambedkar से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक है जिसे पीएम मोदी द्वारा पचानवीं वर्ष बैठक पर इस उस पुस्तक को रिलीज करा गया है? तो वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जीवन दर्शन, व्यक्ति दर्शन, राष्ट्र दर्शन और आयाम दर्शन, ये चारों किताबें रिलीज करी हैं पीएम मोदी ने। तो इसका जो आंसर बनेगा ऑल ऑफ द एबव। तो ये आपको याद रखनी है चारों बुक्स के नेम, जीवन, व्यक्ति, राष्ट्र और आयाम दर्शन, आगे इसके लगा दीजिएगा। नेक्स्ट है, अब आते हैं इंडेक्स पर। अभी हाल ही में पूरे हफ्ते में चार इंडेक्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, चारों इंडेक्स इंपॉर्टेंट रहेंगी। तो what is the rank in India 2021 inclusive internet index, वो है 49।
2021 का समावेशी इंटरनेट सूचकांक में भारत का रैंक जो है उनचासवां है। वैश्विक स्तर पर भारत को उनचासवें स्थान पर रखा गया है। यह थाईलैंड के साथ अपनी रैंक साझा करता है। रिप्रेजेंटिंग समावेशी इंडेक्स सूचकांक ने 120 देशों का सर्वेक्षण किया है। 120 देशों में इंडिया की रैंक 49 है और थाईलैंड के साथ ये अपनी रैंक साझा कर रहा है। अब देखो, मैंने आपको पूरी लिस्ट बताई थी, उसी पे ये क्वेश्चन है। Who has been named leading cricketer in the world for a second consecutive year in 2021 edition of Wisden Cricketer Almanack? तो लीडिंग क्रिकेटर जो चुने गए हैं वो हैं बेन स्टोक। मेंस के लिए बेन स्टोक को चुना गया है विजडन क्रिकेटर अल्मानैक्स के द्वारा। पूरी लिस्ट मैंने आपको इसमें बता दी है। अभी क्वेश्चन वन बाई वन करके इसमें बनेंगे और वो क्वेश्चन आप अच्छे से टिक करके आएंगे। Who has been named leading women's cricketer in the world in 2021 edition of a Wisden Cricketers Almanac? तो विजडन क्रिकेटरों के पंचांग के 2021 का जो संस्मरण है उसमें बेथ मूनी दुनिया में अग्रणी महिला क्रिकेटर रही हैं। तो बेथ मूनी वुमेन्स क्रिकेटर हैं और मेंस में जो है बेन स्टोक हैं। दोनों के नेम आपको याद रखने हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेवेंथ क्वेश्चन है। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Who has been named for the Lifetime Achievement Award at the 78th Venice International Film Festival? अठहत्तरवें Venice अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए किसे नामित किया गया है? तो वो हैं रॉबर्टो बेनिग्नी। रॉबर्टो बेनिग्नी को 78th Venice अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, NASA is set to launch 4 astronauts to the International Space Station along with. तो नासा किसके साथ मिलकर अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में 4 अंतरिक्ष यात्रियों को लॉन्च करने के लिए तैयार है? तो वो कौन सी एजेंसी है? वो है स्पेस एक्स। ये भी एक नासा की तरह एक ये आपका याद रखना है। नासा ने स्पेस एक्स के साथ ये कोलैबोरेशन करा है। 4 एस्ट्रोनॉट्स को ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है SpaceX. Former Central Bureau of Investigation director has passed away recently. पूर्व केंद्रीय जांच ब्यूरो के निदेशक जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उनका नेम आपको बताना है। तो वो हैं रंजीत सिन्हा।
रंजीत सिन्हा, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, फॉर्मर सीबीआई डायरेक्टर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Haemophilia Day observed globally on every year. विश्व हीमोफीलिया दिवस हर साल विश्व स्तर पर मनाया जाता है। तो वो 17 अप्रैल को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे हर साल सेलिब्रेट करा जाता है। 2021 विश्व हीमोफीलिया दिवस के लिए जो थीम है adapting to change sustaining care in a world. तो adapting to change sustaining care in a new world 17 April को जो वर्ल्ड हीमोफीलिया डे सेलिब्रेट करा जाता है उसकी थीम है। तो ये आपको याद रखना है। इसकी थीम इंपॉर्टेंट रहती है एग्जाम्स के लिए जितनी भी डे रहते हैं। Which of the following has recently bought artificial intelligence speech tech firm Nuance for 19.7 billion? निम्नलिखित में से किसने हाल ही में एआई भाषण तकनीक फर्म नुएंस को 19.7 बिलियन में खरीदा है? तो वो है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट ने ये खरीदा है नुएंस को 19.7 बिलियन में। तो ये आपको याद रखना है। The Pay by the Bank app is a mobile based customer friendly payment solution launched by. अब ये किस किस के द्वारा लॉन्च करा गया है? तो वो है my Mastercard and RBL bank. Pay by bank app एक मोबाइल आधारित ग्राहक अनुकूल भुगतान समाधान है जिसे मास्टर कार्ड और आरबीएल बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है। तो दोनों के नेम आपको याद रखने हैं। The pay by bank app किसके द्वारा लॉन्च करी गई है? तो मास्टर कार्ड और आरबीएल बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, US President Joe Biden has announced that all American troops would be withdrawn from by September 11, 2021. अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने घोषणा की है कि 11 सितंबर 2021 तक सभी अमेरिकी सैनिकों को कहाँ से हटा लिया जाएगा? तो वो है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान से 11 सितंबर 2021 तक जितने भी अमेरिकी सैनिक हैं उन सबको हटा लिया जाएगा अफगानिस्तान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the theme for World Voices Day? अब वर्ल्ड वॉइसेस डे अभी हाल ही में सेलिब्रेट करा गया है 16 अप्रैल को विश्व स्तर पर। तो विश्व आवाज दिवस सभी लोगों के दैनिक जीवन में आवाज के विशाल महत्व को प्रदर्शित करने के लिए हर साल 16 अप्रैल को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। तो विश्व आवाज दिवस की जो थीम है वो इस साल रही है one world many voices. One world many voices 16 April को जो वर्ल्ड वॉइसेस डे सेलिब्रेट करा जाता है उसकी थीम है।
Which day is observed as the World Heritage Day? तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं उसी के अकॉर्डिंग जो वर्ल्ड हेरिटेज डे है, विश्व धरोहर दिवस है, वो हर साल 18 अप्रैल को सेलिब्रेट करा जाता है और इसकी थीम है complex past diverse futures. Complex past diverse futures, complex past diverse future. 18 April को जो वर्ल्ड हेरिटेज डे है उसकी थीम है। तो ये डे आपको याद रखना है with theme. Which country become the first to introduce a law that will require financial firm to explain how they would manage climate related risk and opportunities? कौन सा देश एक कानून लाने वाला पहला देश बन गया है जिसे वित्तीय फर्मों को यह समझाने की आवश्यकता है कि जलवायु संबंधी जोखिमों और अवसरों का प्रबंधन कैसे करें? तो वो है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने ये कानून पारित करा है जिसमें वित्तीय फर्मों को यह समझाने की आवश्यकता है कि जलवायु संबंधी जोखिमों और अवसरों पर कैसे प्रबंध करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है NASA awards to contract SpaceX for its Artemis programme. तो अभी नासा ने स्पेस एक्स दोनों का कोलैबोरेशन हुआ है, मैंने आपको इसमें बताया है। तो ये कितना कोलैबोरेशन हुआ है, 2.9 बिलियन का इन दोनों के बीच ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है नासा और स्पेस एक्स का। दोनों ही यूएस की ये स्पेस एजेंसी हैं, नासा और स्पेस एक्स। तो आपको ये याद रखना है 2.9 बिलियन का ये एग्रीमेंट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, अब बढ़ते हैं आगे कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है। Padma Shri award winning renowned actor Vivek has been passed away. He was associated with which film industry? Padmashri पुरस्कार से सम्मानित प्रसिद्ध अभिनेता विवेक का निधन हो गया है। वह किस फिल्म उद्योग से जुड़े थे? तो वो है तमिल। ये तमिल एक्टर थे विवेक, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है। तो एक नंबर में ऐसे ये ऑबिचुरीज इंपॉर्टेंट बन जाती हैं, तो ये आपको याद रखनी पड़ेंगी, एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। Ahmed Hussain Lala who passed away recently was a renowned player from which field? तो ये एक फेमस खिलाड़ी थे अहमद हुसैन लाला। अब इनके स्पोर्ट्स का नेम आपको बताना है, तो वो है फुटबॉल। फुटबॉल के प्लेयर थे अहमद हुसैन लाला, जिनका हाल ही में अभी निधन हो गया है। Which country has launched the first ever mega food park and food processing unit in India at Phanidhar in, आपको ये याद रखना है, फनीधर In Mehsana district of Gujarat. तो गुजरात के मेहसाणा जिले के फनीदर में किस देश ने भारत में पहली बार मेगा फूड पार्क और खाद्य संस्करण की इकाई शुरू की है? तो वो है इटली। इटली के द्वारा ये गुजरात के गुजरात के मेहसाणा जिले के फणीदर में ये स्टार्ट की जाएगी। Who among the following has won gold in Asian Wrestling Championship by beating Taipei's Meng Hsuan Hsieh? निम्नलिखित में से किसने ताइपे के मेंग हसन हेसेह को हराकर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? तो उनका नेम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है अगर आपको पता है तो। आंसर रहा है विनेश फोगाट। विनेश फोगाट ने अभी हराया है, किसको हराया है? ताइपे के मेंग हसन है हेसेह को हराकर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है विनेश फोगाट ने। तो ये आपको इनका नेम याद रखना है। नेक्स्ट है World Liver Day is observed on every year to spread awareness about the second largest organ in the body. तो जो विश्व लीवर दिवस शरीर में दूसरे है सबसे बड़े अंग के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल किस दिन सेलिब्रेट करा जाता है? तो लीवर जो है सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गन है हमारी बॉडी का। 19 अप्रैल को ये डे सेलिब्रेट करा जाता है। विश्व लीवर दिवस हर साल 19 अप्रैल को सेलिब्रेट करा जाता है। Who among the following has won Emilia Romagna Formula One Grand Prix 2021? और ये कहाँ पर हुआ है? इमोला, इटली। निम्नलिखित में से किसने इटली के इमोला में Emilia Romagna F one Grand Prix 2021 जीता है? तो वो है मैक्स वर्स्टापेन। मैक्स वर्स्टापेन के द्वारा ये Emilia Romagna F one Grand Prix जीता गया है। Max Verstappen Red Bull team से हैं और ये नीदरलैंड कंट्री से हैं, तो नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं, रेड बुल टीम से हैं मैक्स वर्स्टापेन, जिनके द्वारा Emilia Romagna Formula One Grand Prix जीता गया है। Who has been reappointed as MD and CEO of DCB Bank by RBI? RBI द्वारा DCB बैंक के MD and CEO के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मुरली नटराजन को MD and CEO नियुक्त करा गया है DCB बैंक का और RBI के द्वारा। तो Murali Natarajan MD and CEO हैं अब इस टाइम DCB बैंक के, RBI ने इनको अपॉइंट करा है। Set a new world record in women's 49 clean and jerk with a massive 119 kg lift Asian weightlifting championship in Tashkent.
तो अब आपको बताना है किसने ताशकंद में एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप में महिलाओं के उनचास किरगा क्लीन एंड जर्क में 119 किरगा भारोत्तोलन के साथ एक विश्व रिकॉर्ड बनाया है। तो वो है भार मीराबाई चानू के द्वारा ये रिकॉर्ड बनाया गया है ताशकंद में एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप में। तो ये मीराबाई चानू का नेम आपको याद रखना है, 119 किरगा भारोत्तोलन इन्होंने ये उठाया है। नेक्स्ट है किस कितनी आपको बताना है कौन सी मीटिंग है scientific expedition to Antarctica hosted by the Ministry of Earth Science successfully return to Cape Town. पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा आयोजित अंटार्कटिका के लिए वैज्ञानिक अभियान सफलतापूर्वक केप टाउन में लौट आया है। तो ये कौन सा रहा है, ये कौन सा वैज्ञानिक अभियान रहा है ये? तो ये चालीसवां ये साइंटिफिक एक्सपेडिशन टू अंटार्कटिका ये रहा है। ब्रैकेट में आपको ये दिख रहा है fortieth I S E A scientific expedition to Antarctica. तो ये आपको याद रखना है किसने होस्ट करा है, तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के द्वारा ये सक्सेसफुली होस्ट करा गया है। Which of the following ministry recently launch the gender Samvad event? निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने हाल ही में जेंडर संवाद इवेंट लॉन्च किया है? तो जेंडर संवाद इवेंट किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च करा है? तो वो है ग्रामीण विकास मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा इसे लॉन्च करा गया है। और मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट जो मिनिस्टर हैं वो हैं नरेंद्र सिंह तोमर। ग्रामीण विकास मंत्रालय देख रहे हैं नरेंद्र सिंह तोमर, उन्हीं के द्वारा ये जेंडर संवाद इवेंट स्टार्ट करा गया है। Anshu Malik, Sarita Mor and Divya Kakran has won gold medal in Asian Wrestling Championship. अब आपको बताना है कि Asian Wrestling Championship is being held in, तो वो है अल्माटी कजाकिस्तान। अल्माटी कजाकिस्तान में अंशु मलिक, सरिता मोर और दिव्या काकरान ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है और ये एशियाई कुश्ती चैंपियन अल्माटी कजाकिस्तान में आयोजित की जा रही है। तो ये ऐसे ही आपको ये क्वेश्चन याद रखने हैं, जीता किसने है, उनके नेम आपको याद रखने हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Name the American computer scientist who best known as a co founder of a graphics and publishing software company Adobe Inc has passed away recently. अमेरिकी कंप्यूटर वैज्ञानिक जो हैं वो कौन हैं? चार्ल्स गैस्के। चार्ल्स गैस्के हैं जिन्हें हाल ही में ग्राफिक्स और प्रकाशन सॉफ्टवेयर कंपनी एडोब इंक के सह संस्थापक के रूप में जाना जाता है, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो आपको ये याद रखना है चार्ल्स गैस्के का।
नेक्स्ट जो इंडेक्स है इंपॉर्टेंट है, what was the rank of India in Henley passport index. तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में जो भारत की रैंक रही है एट्टी फोर्थ। तो ऐसे ही आपको ये याद रखने हैं। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की रैंक 142 है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में 84 है। और ऐसे ही आपको ये याद रखना है। और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में टॉप करा है नॉर्वे ने, ये भी आपको याद रखना है। अब आते हैं कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में टॉप किसने करा है, तो वो है जापान। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में किस देश ने टॉप करा है, तो वो है जापान। ये भी आपको याद रखना है, जापान के द्वारा इसमें टॉप करा गया है। Who is the author of a new children's book the Christmas Pig? नए बच्चों की पुस्तक द क्रिसमस पिग के लेखक हैं जे के रॉलिंग। जे के रॉलिंग के द्वारा ये बुक लिखी गई है the Christmas Pig. The Christmas Pig के ऑथर हैं जे के रॉलिंग। तो जितने भी बुक एंड ऑथर हैं इंपॉर्टेंट बनते हैं एग्जाम्स के लिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गंजाम वेंकट सुब्बिया, इनका हाल ही में निधन हो गया है। अब आपको बताना है ये किस फील्ड से संबंधित है। अब ये गंजाम वेंकट सुब्बिया, इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये एक फेमस राइटर थे, तो इनका नेम आपको याद रखना है कि गंजाम वेंकट सुब्बिया, इनका हाल ही में निधन हुआ है, तो ये फेमस लेखक थे, ये आपको याद रखना है। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और जहां तक आपके रिच हो, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप, हर जगह वीडियो को शेयर करना ना भूलें। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सुमित्रा भावे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये एक फेमस किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो सुमित्रा भावे एक फेमस फिल्म निर्देशक हैं सुमित्रा भावे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ऑबिचुरीज इंपॉर्टेंट रहती हैं। इस हफ्ते में 10 से 15 मैं आपको ये ऑबिचुरीज इसी वीडियो में बताने जा रहा हूँ और 4 इंडेक्स मैं आपको इसमें बताऊंगा कि उसमें टॉप किसने करा है, बॉटम में कौन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, UN Chinese language day is observed globally on every year. संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस 20 अप्रैल को सेलिब्रेट करा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। यूएन चाइनीज लैंग्वेज डे 20 अप्रैल को सेलिब्रेट करा जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आरबीआई ने अभी एक कमेटी सेटअप करी है to review working of asset reconstruction company. तो आपको बताना है कि इस पैनल के हेड कौन है, इस कमेटी को किसके द्वारा हेड करा जाएगा, इसके अध्यक्ष कौन होंगे, तो वो है Sudarshan Sen. Asset reconstruction company के लिए एक रिव्यू वर्किंग के को रिव्यू करने के लिए एक कमेटी बनाई है आरबीआई ने, और उस रिव्यू कमेटी के जो चेयरमैन रहेंगे सुदर्शन सेन रहेंगे।
Who among the following has launched Startup India Seed Fund scheme to provide financial assistance to startup? निम्नलिखित में से किसने स्टार्टअप को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए Startup India seed fund scheme शुरू की है? पीयूष गोयल के द्वारा ये स्कीम स्टार्ट करी गई है। रेलवे मिनिस्टर हैं, आप अच्छे से जानते होंगे। Life Insurance Corporation of India has announced home ground payment player to facilitate its digital payment. भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी ने एक डिजिटल भुगतान को सुविधाजनक बनाने के लिए होम ग्रोन पेमेंट्स खिलाड़ी नियुक्त करा है, तो वो है पेमेंट। पेमेंट को इन्होंने नियुक्त करा है एलआईसी ने डिजिटल भुगतान को सुविधाजनक बनाने के लिए। तो वो किसको नियुक्त करा है? तो वो है पेटीएम। होम ग्राउंड पेमेंट्स खिलाड़ी पेटीएम को इसने नियुक्त करा है एलआईसी ने। Who among the following has won Monte Carlo 2021 title in tennis? निम्नलिखित में से किसने टेनिस में मोंटे कार्लो 2021 का खिताब जीता है? तो वो है स्टेफानोस तिस्तिपास। स्टेफानोस तिस्तिपास के द्वारा ये टाइटल जीता गया है। टेनिस से संबंधित है Monte Carlo 2021 title in tennis. Who among the following state government retired the commitment, आपको ये याद रखना है, of the state to achieve the Har Ghar Jal target by 2021। तो अब इस क्वेश्चन का मतलब क्या हुआ कि हर घर जल का जो लक्ष्य रखा है वो किस राज्य के द्वारा लक्ष्य रखा गया है 2022 तक, जो वो है पंजाब। पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा, पंजाब राज्य सरकार के द्वारा 2022 तक हर घर जल लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए राज्य में प्रतिबद्धता को दोहराया है। तो ये आपको याद रखना है। Which of the following organization has developed a SpO2? ये SpO2 based supplemental oxygen delivery system for soldiers serving in extremely high altitude areas and COVID-19 patients. तो निम्नलिखित में से किसने संगठन ने अत्यधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों और कोविड नाइन्टीन रोगियों में सेवारत सैनिकों के लिए SpO2 आधारित पूरक ऑक्सीजन वितरण प्रणाली विकसित की है? तो वो है डीआरडीओ। डीआरडीओ के द्वारा SpO2 आधारित पूरक ऑक्सीजन वितरण प्रणाली विकसित की गई है। तो डीआरडीओ के द्वारा इसे विकसित करा गया है। अब आते हैं हेनले पासपोर्ट इंडेक्स पर दोबारा से। तो इसमें जो टॉप पर रहा है जापान रहा है। इसमें बताना है कि लास्ट में कौन सा देश रहा है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। इंडिया रहा है एट्टी फोर्थ पर, अफगानिस्तान लास्ट में रहा है और टॉप पर रहा है जापान। तो बस आपको ये तीन चीज़ें अच्छे से पता होना चाहिए कि टॉप पर कौन रहा है, बॉटम में कौन रहा है और इंडिया की रैंक कितनी है। तो इंडिया की रैंक एट्टी फोर्थ है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में और टॉप पर रहा है जापान और लास्ट में है अफगानिस्तान।
तो इतना आपको इसमें हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के बारे में पता होना चाहिए। फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर बच्ची बाची सिंह रावत हैज पास्ड अवे, तो ही सर्व्ड एज द, ये यूनियन मिनिस्टर थे, तो कौन सी मिनिस्ट्री इनके पास थी ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। पूर्व केंद्रीय मंत्री बाची सिंह रावत का निधन हो गया है। वह union minister of state for science and technology के मिनिस्टर थे। तो former union minister of state for science and technology Bachi Singh Rawat का निधन हो गया है। इतना आपको अच्छे से याद होना चाहिए। अब आते हैं वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, जो मैं आपको इसमें बता रहा था कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में 2021 में भारत की रैंक क्या है। मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताया था कि ये रैंक भी मैं आपको आगे इसमें डिस्कस करूंगा। तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की रैंक है 142 और इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स में इंडिया की रैंक कितनी थी तो वो थी 49। थाईलैंड भी उस के साथ रैंक साझा कर रहा है इंडिया के साथ। 120 देशों की वो सूची थी। अब हम बढ़ेंगे कि प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के बारे में। अब पढ़ते हैं पहले इस क्वेश्चन के बारे में कि सिविल सर्विसेज डे कब सेलिब्रेट करा जाता है। सिविल सेवा दिवस हर साल 21 अप्रैल को मनाया जाता है। तो आपको ये याद रखना है कि सिविल सर्विस डे 21 अप्रैल को मनाया जाता है। तो इतना आपको इसमें ये याद रखना है। जितने भी डे डेज रहते हैं सारे इंपॉर्टेंट रहते हैं और मैं अलग से भी इनको करवाता हूँ। What is the name of thirteenth governor of RBI who headed Committee on Financial System 1991 and Committee of Banking Sector Reforms 1998 has passed away? तो आरबीआई के तेरहवें गवर्नर का नाम क्या है जिसने वित्तीय प्रणाली 1991, बैंकिंग क्षेत्र सुधार समिति 1998 की समिति का नेतृत्व किया है? तो वो हैं एम नरसिम्हन। एम नरसिम्हन जिन्होंने आरबीआई की जो कमेटी रही है फाइनेंशियल सिस्टम से संबंधित, बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म से संबंधित, उनको हेड करा है। तेरहवें गवर्नर थे आरबीआई के एम नरसिम्हन, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ये आपको याद रखना है। सर ऑसबॉर्न स्मिथ आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर थे, जेम्स टेलर सेकंड गवर्नर थे और C D Deshmukh first Indian governor रहे हैं आरबीआई के और ये थर्ड गवर्नर थे आरबीआई के। अब आपको पूछ लिया जाए कि फर्स्ट इंडियन गवर्नर कौन थे, तो वो थे सी डी देशमुख। फोर्थ थे बेनेगल रामा राव। फोर्थ जो रहे हैं गवर्नर बेनेगल रामा राव रहे हैं। और जो थर्टीथ गवर्नर हैं आरबीआई के वो हैं एम नरसिम्हन। ऐसे ही क्वेश्चन SSC में पूछे जाते हैं जो करंट से टॉपिक होते हैं और स्टैटिक में उन्हें पूछ लिया जाता है कि थर्टीएथ गवर्नर ऑफ आरबीआई कौन है, तो वो है एम नरसिम्हन। अब ये पूछा क्यों जाएगा, क्योंकि इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। और जो ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर हैं आरबीआई के वो हैं शक्तिकांत दास। ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर हैं आरबीआई के जो करंट में हैं वो हैं Shaktikanta Das. When is the World Creativity and Innovation Day celebrated globally? विश्व रचनात्मक और नवाचार दिवस विश्व स्तर पर कब मनाया जाता है? तो वो है 21 अप्रैल को। 21 अप्रैल को सिविल सेवा दिवस और साथ ही विश्व रचनात्मक और नवाचार दिवस विश्व स्तर पर 21 अप्रैल को सेलिब्रेट करा जाता है। तो ये आपको याद रखना है, दोनों डे 21 अप्रैल को ये सेलिब्रेट करे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, अब हम दोबारा इसके बात करेंगे कि प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के बारे में इसको रिलीज कौन करता है, तो रिलीज करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर। पेरिस के फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। Reporters without borders world press freedom index release करता है। तो मैंने आपको बताया कि इसमें इंडिया की रैंक क्या रही है, 142 रही है, पिछले साल भी 142 थी और इस साल भी 142 है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Government of India has launched the first ever online exhibition on Ramayana. अब इसका टाइटल था Ram Katha, the story of Rama through Indian miniatures. अब एग्जीबिशन जो रहा है इसमें how many miniatures painting collections of the great epic. अब इसको पढ़ते हैं हिंदी में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रामायण पर पहली वॉल, पहली बार ऑनलाइन प्रदर्शनी राम कथा भारतीय कथाओं के माध्यम से राम की कहानी लॉन्च की है। अब इस प्रदर्शनी में पता चला है कि महान महाकाव्य के कितने लघु चित्र हैं, तो वो हैं उनचास। उनचास लघु चित्र हैं किसके? महान महाकाव्य रामायण के जो लघु चित्र संग्रह है वो है उनचास। तो ये फोर्टी नाइन्थ आपको ये याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Miguel Mario Diaz Canel has been appointed as a first secretary of the Communist Party of which country? तो मिगुअल मारियो डियाज कैनल को किस देश के कम्युनिस्ट पार्टी के लिए सच, पहले सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? ये इंटरनेशनल न्यूज़ है, आपको ये बताना है ये किस देश के ये first secretary of communist party बने हैं। तो क्यूबा, क्यूबा देश के मिगुअल मारियो डियाज कैनल ये अपॉइंट हुए हैं, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल ये भी न्यूज़ है, Walter F Mondale has passed away at the age of 93, he was the former vice president of which country? तो यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका के वॉल्टर मोंडेले को तिरानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। तो यूएसए के वाइस प्रेसिडेंट थे ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has signed technical cooperation agreement with which country title cities combating plastic entering the marine environment. तो भारत ने किस देश के साथ एक तकनीकी सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं जिसका शीर्षक है समुद्री पर्यावरण में प्लास्टिक के संयोजन वाले शहर। तो इसका जो ये एग्रीमेंट हुआ है इंडिया का, वो देश है जर्मनी। जर्मनी के साथ इंडिया का इसमें समझौता रहा है। तो ये, ये आपको याद रखना है। Which country has topped World Press Freedom Index. अब आगे वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स किसने टॉप करा है, तो वो है नॉर्वे। नॉर्वे के द्वारा इसे टॉप करा गया है। रिलीज कौन करता है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर रिलीज करता है। नॉर्वे टॉप पर रहा है। इंडिया की रैंक 142 है और चाइना हमसे काफ़ी पीछे है। 180 देशों की ये लिस्ट है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की। इंडिया 142 पे प्लेस पर है। टॉप करा है नॉर्वे ने। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर इसको रिलीज करता है पूरा। अब आपका ये फिनिश हो गई world press freedom index. Next question है, किस राज्य ने जगन्ना विद्या दीवेना योजना के तहत 672 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की है? तो उस राज्य का नेम आपको बताना है कि किस राज्य के द्वारा जगन्ना विद्या दीवेना योजना के तहत 672 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की है, तो वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के द्वारा ये जारी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, NASA experimental helicopter Ingenuity is the first powered controlled flight of an aircraft on. अब ये कहाँ पर ये एयरक्राफ्ट हुआ है? नासा के प्रयोग प्रायोगिक हेलीकॉप्टर इंजीन्यूटी किस प्लेनेट पर किस विमान की पहली संचालित नियंत्रित उड़ान है? तो ये इस हेलीकॉप्टर का नेम पहले आपको ये याद रखना है, क्या है? इंजीन्यूटी। अब ये कहाँ पर गया है? तो वो है मंगल। मंगल के मंगल पर ये पहला विमान है जिसकी पहली संचालित नियंत्रित उड़ान रही है। इंजीन्यूटी इस हेलीकॉप्टर का नेम है और मंगल पर ये गया है। इसकी पहली सफलतापूर्वक उड़ान रही है मंगल मतलब मार्स प्लेनेट पर। तो ये आपको याद रखना है। मंगल ग्रह पर इस हेलीकॉप्टर का नेम आपको याद रखना है। इंजीन्यूटी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम्स के लिए। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Which of the following is the first party that has declared the name of the entity which made donation to its through electoral bond. निम्नलिखित में से किसने, कौन सी पहली पार्टी है जिसने उस संस्था का नाम घोषित किया है जिसने चुनावी बॉन्ड के माध्यम से दान दिया है? तो वो है झारखंड मूर्ति, झारखंड मुक्ति मोर्चा। झारखंड मुक्ति मोर्चा झारखंड की पार्टी है।
यह पहली पार्टी बनी है, फर्स्ट पार्टी बनी है जो declare the name of the entity which made donation to its through electoral bond. तो झारखंड मुक्ति मोर्चा, ये आपको याद रखना है इस पार्टी का name. Water sports and adventure institute of Indo Tibet border police establish at. Bharat Tibet Seema police का जल खेल और साहसिक संस्थान में स्थापित किया गया है। तो ये कहाँ पर इन्होंने ये स्टैब्लिश करा है? Institute of Indo water sports and adventure institute Tehri dam, Tehri बांध पर ये इंस्टीट्यूट इन्होंने ये स्टार्ट करा है, इस्टेब्लिश करा है आईटीबीपी ने, इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस के द्वारा इसे इस्टेब्लिश करा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following become the first Indian woman to scale Mount Annapurna Nepal? निम्नलिखित में से कौन माउंट अन्नपूर्णा नेपाल को स्केल करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है? तो वो हैं प्रियंका मोहिते। प्रियंका मोहिते ये फर्स्ट इंडियन वुमेन बनी हैं जिन्होंने नेपाल के माउंट अन्नपूर्णा को इन्होंने ये पार करा है। तो ये पहली भारतीय महिला हैं, इनका नेम आपको याद रखना है, Priyanka Mohite. Priyanka Mohite first Indian women to scale Mount Annapurna Nepal. Next question है, Dilhara Lokuhettige. Dilhara Lokuhettige banned from all crickets for 8 year after being found guilty of breaching the ICC anti corruption code. तो अब ये किस देश के हैं, इनका नेम आपको बताना है उस देश का कि ये दिलहारा लोकहुइटेग किस देश के हैं जिनके ऊपर 8 साल का बैन लगाया है आईसीसी ने एंटी करप्शन कोड के थ्रू। तो वो किस देश के हैं दिलहारा लोकहुइटेग? तो वो देश है श्रीलंका। श्रीलंका देश से हैं ये दिलहारा लोकहुइटेग, इन पर 8 साल का बैन लगाया है आईसीसी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Loujain Al Hathloul. Loujain Al Hathloul has won the top Europe right award Václav Havel Human Rights Prize for Women's Right. He she is from which country? Loujain Al Hathloul ने शीर्ष यूरोप अधिकार पुरस्कार जीता है। अब ये मानव अधिकार पुरस्कार महिलाओं का एक अधिकार है, ये किस देश से हैं अब आपको ये बताना है। तो ये है सऊदी अरब से लॉजन अल हथलौल, इनका नेम इंपॉर्टेंट बनेगा। तो Václav Havel human rights prize for women's right दिया गया है लॉजन अल हथलौल को।
Who has been appointed as ambassador of Puma? Puma के राजदूत के रूप में जो नियुक्त हुए हैं वॉशिंगटन सुंदर और देवदत्त पाडिकल, दोनों को पूमा के द्वारा एम्बेसडर नियुक्त करा गया है, वॉशिंगटन सुंदर और देवदत्त पाडिकल को। Which state government will run a no mask no movement campaign across the state to break the infection chain? संक्रमण श्रृंखला को तोड़ने के लिए कौन सी राज्य सरकार राज्य भर में नो मास्क नो मूवमेंट अभियान चलाएगी? तो वो है राजस्थान। राजस्थान स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये कैंपेन स्टार्ट करा गया है नो मास्क नो मूवमेंट। तो ये आपको याद रखना है। तो राजस्थान स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा no mask no movement campaign start करा गया है। अब आते हैं इंटरनेशनल मदर अर्थ डे पर कि ये इंटरनेशनल मदर अर्थ डे हर साल कब सेलिब्रेट करा जाता है और जिसकी थीम है restore our earth. Restore our earth is the theme of International Mother Earth Day. It is observed 22 April. तो 22 अप्रैल को हर साल international mother earth day celebrate करा जाता है और इस साल जो इसकी थीम रही है restore our earth. Restore our earth इसकी थीम है। 22 अप्रैल को हर साल ये सेलिब्रेट करा जाता है international mother earth day. Next question है, co creators of Google Pay Sujit Narayan and Sumit Gulwani are launching FI, a new bank for salaried millennials in partnership with which bank? तो उस बैंक का नेम आपको बताना है जिसमें गूगल पे के सह निर्माता सुजीत नारायण और सुमित गुलानी किस बैंक के साथ साझेदारी में वेतन भोगी सह वृद्धि के लिए एक न्यू बैंक एफआई लॉन्च करेंगे? तो वो है फेडरल बैंक। फेडरल बैंक ने समझौता करा है गूगल पे के को क्रिएटर्स सुजीत नारायण और सुमित गुलानी के साथ for launching FI, a new bank for salaried millennials. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Shankha Ghosh, Shankha Ghosh has passed away recently, he was, अब ये फेमस या ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? शंखा घोष। शंखा घोष है हिंदी में ये शंखा घोष जिनका हाल ही में निधन हुआ है, फेमस पोएट, फेमस कवि थे एक, तो इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ये प्रोफेशन से भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि शंखा घोष जिनका हाल ही में निधन हो गया है ये किस क्षेत्र से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है international girls in ICT day 2021 is observed on. ICT दिवस 2021 में अंतर्राष्ट्रीय लड़कियों को ये हर साल जो डे सेलिब्रेट करा जाता है 22 अप्रैल को सेलिब्रेट करा जाता है। हिंदी में थोड़ा गलत लिखा है ये, आपको इंग्लिश में ये पढ़ना है। International Girls in ICT Day marked annually on the fourth Thursday of April. तो ये हर साल अप्रैल के चौथे बृहस्पतिवार को सेलिब्रेट करा जाता है और जो चौथा बृहस्पति या फोर्थ थर्सडे जो अप्रैल का रहा है 22 अप्रैल को ये रहा है। तो ये International Girls in ICT Day हर साल 22 अप्रैल को सेलिब्रेट करा जाता है। Which of the following country has announced a grant of rupees 81.2 million under Indo-Pacific Ocean Initiative? निम्नलिखित में से किस देश ने भारत प्रशांत महासागरीय पहल के तहत 81.2 मिलियन रुपए देने की घोषणा की है? तो वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने ये अनाउंस करा है कि वो ग्रांट के तौर पे देगा 81.2 million under a Indo Pacific Ocean Initiative. तो वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के द्वारा ये ग्रांट दी जाएगी 81.2 मिलियन की। तो ये आपको याद रखना है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि India has been elected by acclamation to three bodies of UN Economic and Social Council. Where is the headquarter of ECOSOC? तो भारत को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के तीन निकायों के लिए चुना गया है। अब आपको इसका हेडक्वार्टर मुख्यालय कहाँ पर है? तो वो है न्यूयॉर्क यूएसए। न्यूयॉर्क यूएसए के न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। अब आपको बताना है कि तमिलनाडु के उस चेस प्लेयर का जिन्हें अभी हाल ही में सिक्सटी एट्थ चेस ग्रैंड मास्टर के रूप में नियुक्त चुना गया है, या मतलब जो सिक्सटी एट्थवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं उनका नेम आपको बताना है और वो है किस राज्य से? तमिलनाडु से। तो वो है अर्जुन कल्याण। अर्जुन कल्याण तमिलनाडु से हैं और ये भारत के सिक्सटी एट्थवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। सिक्सटी सेवन थे लियोन मंडालका और सिक्सटी सिक्स थे जी आकाश। Kishore Nandlaskar has Kishore Nandlaskar has passed away recently, he was. अब आपको बताना है कि अभी किशोर नंदलस्कर का हाल ही में निधन हुआ है। ये फेमस एक्टर थे, तो फेमस अभिनेता थे किशोर नंदलस्कर, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो आपको इनका नेम आपको याद रखना है। What is the name of renowned Islamic scholar and peace activist who has passed away recently? एक प्रसिद्ध इस्लामी विद्वान और शांति कार्यकर्ता का नाम बताइए जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। तो है मौलाना वहीउद्दीन खान। मौलाना वहीउद्दीन खान, इनको अभी हाल ही में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था इसी साल।
जो इंडिया का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, मौलाना वहीउद्दीन खान को ये इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था और इनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, after Citigroup First Rand Bank will exit India. अब ये फर्स्ट रैंड बैंक ने जितनी भी शाखाएं थी इंडिया में उनको एग्जिट करने का इन्होंने बताया है। तो अब सिटी ग्रुप ने इससे पहले जितनी भी ब्रांचें थी इंडिया में इन्होंने अनाउंस करा था, वो इंडिया में जितनी भी ब्रांचें हैं सबको बंद कर देगा। अब फर्स्ट बैंक ने ये अनाउंस करा है और जो फर्स्ट बैंक है दक्षिण अफ्रीका का एक बैंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been chosen as external auditor by Organization for Prohibition of Chemical Weapon। तो आपको बताना है कि किसको एक्सटर्नल ऑडिटर चुना गया है Organisation for Prohibition of Chemical Weapon के द्वारा। तो OPCW इसका हेडक्वार्टर ऑस्ट्रेलिया के वियना में है और इसका एक्सटर्नल ऑडिटर जो चुना गया है वो चुना गया है जीसी मुर्मू को। ये भारत के कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं जीसी मुर्मू, इनको ही एक्सटर्नल ऑडिटर चुना गया है Organisation for Prohibition of Chemical Weapon का। तो जीसी मुर्मू का नेम आपको याद रखना है। जीसी मुर्मू को एक्सटर्नल ऑडिटर नियुक्त करा गया है OPCW का। Prime Minister Narendra Modi is participating in a leader summit on climate. तो व्हाट इज द थीम? अब आपको इसका थीम बतानी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जलवायु पर नेताओं के शिखर सम्मेलन में भाग लिया है। अवर कलेक्टिव स्प्रिंट्स टू 2030 इसकी विषय है या इसका थीम है। Our collective sprint to 2030, our collective sprint to 2030। What was the rank of India in a Global Energy Transition Index 2021? तो ये फोर्थ भी इंडेक्स है जो मैं आपको इस वीडियो में पढ़ा रहा हूँ। तो ये इंडेक्स कौन सी है? ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स। तो ETI Global Energy Transition Index में इंडिया की रैंक रही है एटी सेवन्थ, एटी सेवन्थ प्लेस पर रहा है भारत 115 देशों में से। अब which country has topped in Global Energy Transition Index release by World Economic Forum? तो आपको बताना है विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2021 में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल करा है? तो वो है स्वीडन। स्वीडन के द्वारा इस इंडेक्स में टॉप करा गया है। स्वीडन टॉप पर है, इंडिया एटी सेवन्थ प्लेस पर है। रिलीज करी है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने। अब which country has rank last in Global Energy Transition Index? Global Energy Transition Index में लास्ट पर रहा है जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे लास्ट पर है, स्वीडन टॉप पर है, इंडिया एटी सेवन्थ प्लेस पर है 115 देशों में से, और World Economic Forum Global Energy Transition Index को जारी करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date World Book and Copyright Day is observed every year? विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि 23 अप्रैल को हर साल ये डे सेलिब्रेट करा जाता है। नेक्स्ट डे है जो 23 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं, UN English Language Day and UN Spanish Language Day is observed annually on 23 April. संयुक्त राष्ट्र अंग्रेजी भाषा दिवस और संयुक्त राष्ट्र स्पेनिश भाषा दिवस प्रतिवर्ष 23 अप्रैल को मनाया जाता है। तो दोनों आपको ये याद रखने हैं। और यूएन चाइनीज लैंग्वेज डे 20 अप्रैल को सेलिब्रेट करा जाता है। UN English Language Day, UN Spanish Language Day 23 April को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये भी आपको याद रखने हैं। और यूएन मतलब यूनाइटेड नेशन जो भी डे सेलिब्रेट करे जाते हैं यूएन के द्वारा काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब आते हैं Idriss Deby Itno has passed away, he was president of which country? International news है ये। इद्रिस देवी इटनो, इद्रिस देवी इटनो जिनका हाल ही में निधन हुआ है, ये चैड गणराज्य के राष्ट्रपति थे। तो ये इसका देश का नेम आपको याद रखना है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहती हैं लेकिन ये आपको याद रखना है। अब आते हैं नेक्स्ट कि world book capital for 2021 is. 2021 के लिए विश्व पुस्तक पूंजी, पूंजी नहीं है, विश्व पुस्तक राजधानी जो रही है 2021 के लिए वो कौन सी है? तो ये आपको बताना है। अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि वर्ल्ड बुक कैपिटल फॉर 2021 कौन सी है। विश्व पुस्तक राजधानी जो रही है 2021 के लिए जो वो है तिबलिसी जॉर्जिया। जॉर्जिया का तिबलिसी वर्ल्ड बुक कैपिटल चुना गया है 2021 के लिए। तो ये आपको याद रखना है कि जो वर्ल्ड बुक कैपिटल है 2021 का जॉर्जिया का तिबलिसी। लास्ट क्वेश्चन है कि who has been appointed as a chairman of NASSCOM. NASSCOM के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो है रेखा एम मेनन। रेखा एम मेनन को नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तो ये आपको याद रखना है, रेखा एम मेनन नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में इनको चुना गया है। जितनी भी CurrentAffairs रही है 18 से 24 अप्रैल तक सारी मैंने आपको वन बाई वन MCQ के थ्रू और विद डिटेल हमने वो डिस्कस करी है। तो जितनी भी CurrentAffairs थी सब मैंने आपको इस वीडियो में बता दी है। अगर आपने वीडियो को अभी तक शेयर नहीं करा है तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें। जहां तक आपकी रीच हो, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप, हर जगह वीडियो को शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करना ना भूलें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा।
और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको डे बाय डे मिलता रहेगा। गुड बाय, मस्त रहें, व्यस्त रहें।